हे गाइस वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लोग और अभी सुबह के बज़रे छे हम दोनों नहा चुके हैं और मंदिर जा रहे हैं अभी निक्की तैयार हो रही है और आन्वी की दादी आन्वी का मूध होने के लिए के गई अभी तो गाइस हम लग जा रहे हैं मंदिर सुबह के छे बज़े हैं और सुबह के छे बज़े हैं नहां दो के चलो जी मंदिर में और यह आम का पेड़ा बहुत बड़ा फूरा और इस पर आम भी लग रहे हैं थोड़े थोड़े छोड़े छोड़े जैसे यहां पर गिर रखा ही काम ऐसे बहुत सारे हाम है यह देखो और सुबह छे वज़े धूप निकल चुकिया उपर उपर आपको दिख रहा होगा उधर साट भी बस अब सीधा ही रास्ता है यहां यहां पर आपको मंदीर दिख जाएगी यहां पर है मंदीर हुआ इस मंदर में और यह वाला हमारा गर इंद दर्वाज़ा खूल रहा है यह वाला यहा को यह से और इधा arises आनु कितना रोई अभी आनु की दादें नी आनु का मुद होई दे अना तो यहां पर मंदिर में हम पहुंच गए ज्यम आता दि तो यहां पर गेट खोलता है बंदिर का चलो जी और यहां पर चपल यहीं पर उतार देते हैं अनु बोलते जे मात आदी जे मात आदी जे मात आदी जे मात आदी तो यहां पर फ़तने हवान कुंड है यहां पर दूप जिला रहा है जाए पापा शाद जय करने जाओ देख पापा लोग खोल रहें यह है यहां का मंदिर हमारा और हे घ्रावण होता है पहले यह नहीं था फिर अभी यह भी हो गया यहां पे कितन अगयरा हो जाते हैं और आदी आनु जय माद दी चलो आना मान देखो आना देखो आनी जय को देखो वह देखो तो गाइस हमने यहां पर दिया दुया जला लिया है अब चलते हैं घर अभी साड़ीशे हो चुके हैं और लगबग आधी जगह दूपा चुके हैं कि यह देखो यह इधर भी हमारा ही गाउं है यह रास्ता जा रहा है और इधर भी और उधर तक यहां तक आपको दिख़रा होगा ऐसे में और गाउं के आगे का व्यू कुछ ऐसा है कि देखो कुछ काली बक्रिया कुछ सपीत पर साथ बाद हम खेला है तो हम घर पहुंच चुकर अभी और यहां पर गाई का दूद निकाला जा रहा है अजिए देखाए तो बहुत भी अधर वहाला इसको क्या बोलते हैं इन ले मैं बत्थ देखाला टॉब पर देखेगं शुष्ण किने सीज़ा देखेगग अजिए मेरी मम्मी मक्हाइ निकाल दिया है इस से निकलेगा मक्हाइ आओ अगादी अब थोड़ा में ट्राइ करूंगा इसको हो प्राइ थोड़ा पाला इसकों टो को है एंगे थिए..? हसुआ है थिएया.. तो इसमें लाओंगा और आप खुटी दिखाऊंगा वहां लाकर हमारा रेगुलर व्यूर सब्सक्राइबर तो कुछ सामके 6 बज़े ऐसा भी है का बच्वास धनुटी प्रके टाँ हमार है वोकाण सर्भक ये और हैं दॉल वोकाण सबती भड़ सबसे हरा नटक बाद साइस यह सबी भी पानी से ला रहे हैं और यह है बिच्छू गास अगर यह टच हो जाए तो जहां पर टच होती वहाँ पर जंजनाट होती है और यह पीपल का पेड़ है और इसके सामने यह वाश्रूम है पब्लिक के लिए यह दोनों बोश्रूम है और यहां नहां भी सकते हैं और यह पानी है जो जमिन के अंदर से निकल दा कुछ इस तरीके से और इसमें भर के ले जाओंगा मैं चलो भरो बैए तो कुछ इस तरीक से लेके जाना पड़ता है पानी घर तक कोई सहर में ले जाता है तो कोई पान लिटर की कैन में कोई कंदे पर जैसे में ले जा रहा हूं और साम का व्यूँर कुछ इस तरीक गयए और यह सिर्फ खाने पिना बनाने के लिए और पानी पीने के लिए काफी यह बाकी और कामा से जैसे फाण दोने के लिए गाहि बक्री और पिलाने के लिए वह नजदिक आते या नल्प है तो पड़ दोने के लिए और पानी इनफ है क्योंकि वह आताल रहते है जोबिश गंटे और पीने के लिए यह वाला पानी ले जाना पड़ता है कि अजी चेजिए अहां डेड़ सालवाद काफी लंब टाम चले गया और गराती आनु ने मेरी यहां पर सुसू कर दिया देखो कि यहां पर गलांग कर मेंगरा दूणो कर्सके ध्राद केंवार गरी जाफी लंगेट साल कहाता कि यहां थीए घटी लंग लंवाद में ढाद करेखो